हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे INB versus AUM full stats plus info, यानी कि indo-bulgarian versus american university of malta के बीच जो मैच नंबर टू खेला जाना है ग्रुप बी का। तो मैं आपको बता दूं, ये जो है आप देखेंगे तो ये बुल्गारिया की टीम है और ये जो है आपकी माल्टा की टीम है। तो दोनों टीमें आपस में खेलेगी और दोनों टीमें लगभग एक जैसे ही, एक ही लेवल की है। जहां तक बात कर ले तो आप रिसेंट टाइम के फॉर्म भी यहाँ पे आप देख लेंगे। तो यहाँ पे ये जो सीरीज चल रही है EUROPEAN cricket लीग की चल रही है, ये मैच जो है दो मार्च को शाम छः बजे से स्टार्ट हो जाएगी। वेन्यू जो रहेगा कार्तमा ओवल कार्तमा का रहेगा, जो कि स्पेन में है। पिच रिपोर्ट की बात कर ले तो आपको एक बैटिंग फ्रेंडली विकेट दिख जाएगी, जहां पे आपको अच्छे खासे रन बनते हुए दिख जाएंगे। यहाँ पे वैसे पेसर्स बॉलर जिनके बॉल में स्विंग है या फिर अच्छे टप्पा पकड़ के गेंदबाजी करते हैं, वही यहाँ पे अच्छा करके जाते हैं और डेथ में जो बॉलिंग करेंगे वो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो हम इनके जो भी फील्ड, जो बल्ले गेंदबाज है, कौन से प्लेयर्स ओपन आ सकते हैं या फिर कौन से बॉलर डेथ में बॉलिंग करेंगे, हम इनके बारे में अभी नीचे जानेंगे। बाकी एवरेज स्कोर यहाँ पे 100 प्लस ही रहता है। अब जो ज़रूरत रहेगी वो रहेगी लास्ट टाइम अपडेट, यानी कि फाइनल टीम वगैरह। इसके लिए आपको टेलीग्राम से जुड़ना ज़रूरी है। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन टॉप के कमेंट मिल जाएगा। आपको लिंक से ही आना है, विदाउट लिंक के आते हो सकता है कि आप गलत चैनल में चले जाएंगे। यही हमारे फ्री चैनल से जुड़ने का एकमात्र जरिया है। तो हम बात कर लेते हैं सबसे पहले indo-bulgarian की। तो देखिए indo-bulgarian की टीम जो है, इनके बारे में बात करने से पहले सबसे पहले आप वीडियो में आ ही चुके हैं, वीडियो देख ही रहे हैं तो एक लाइक कर दीजिएगा ज़रूर। बाकी अगर पहली बार हमारे चैनल को आप देख रहे हैं तो सब्सक्राइब भी कर लेंगे और टेलीग्राम से जुड़ भी जाएंगे। तो देखिए प्रकाश मिश्रा आपको मिलेंगे बॉलिंग सेक्शन में। ये प्लेयर लास्ट सीजन ECL 2022 में मैचेस में ओपन कर रहे थे, प्लस आपको एक से दो ओवर की गेंदबाजी दे रहे थे। बॉलिंग थोड़ी सी कम कर रहे थे बट ओपनिंग बल्लेबाजी दे रहे थे। खिलाड़ी शानदार है, बुल्गारिया टीम के लिए भी खेलते हैं। थोड़ी सी एज ज़्यादा है, इस कारण से थोड़ा फिटनेस लेवल थोड़ा पहले से कम हुआ है। बाकी अब देखेंगे सात मैचेस में एक सौ अंठानवे रन है, हाई स्कोर सिक्सटी सिक्स का है, एवरेज तैंतीस का, दो हाफ सेंचुरी पिछले सीजन 2022 में ये ईसीएल के अंदर बनाए थे। ये जो रिकॉर्ड है ये ईसीएल के हैं। बाकी ओवरऑल यूरोपियन T10 मान के चलिए ईसीएस हो गए या फिर ईसीसी हो गए, ईसीएल हो गए या फिर और भी जो भी सीरीज है, ये ईसीआई हो गए, टोटल T10 के अंदर इन्होंने तैंतीस मैचेस खेले हैं, छः सौ उन्यासी रन बनाए हैं, हाई स्कोर 73 का रहा है, एवरेज 24 का, पाँच हाफ सेंचुरी है। तो खिलाड़ी तो ऐसे शानदार है। चौवन ओवर की गेंदबाजी करके उनतीस विकेट लिए, इकोनॉमी भी ठीक है। तो बिल्कुल आपके टीम में होने चाहिए, आप एक आधी टीम में इनको सीबीसी ट्राई कर लेंगे। बाकी क्रिस्टो हरिस्टो लागोव की बात कर ले तो ECL 2022 में पिछले सीजन देखेंगे तो ये भी ओपन या वन डाउन आ रहे थे। सात मैचेस में इन्होंने 111 रन बनाया था पिछले सीजन, हाई स्कोर 31 करा था, एवरेज 22 करा था, 11 ओवर की गेंदबाजी भी किए थे और चार विकेट लिए थे। ओवरऑल यूरोपियन टी टेन में तैंतीस मैचेस में सात सौ तेईस रन, हाई स्कोर सिक्सटी सेवन का, एवरेज चालीस का, बत्तीस इनिंग्स में पचपन ओवर की गेंदबाजी करके एक महीने डाल के इक्कीस विकेट भी ले चुके हैं। तो ये प्लेयर भी आपके एक सीबीसी के ऑप्शन में रहने वाले हैं। क्रिक वेबस्टर जो कि एक अच्छे क्लब से आते हैं, यहाँ के लिए वो नहीं खेलते, ये आप देखेंगे तो फॉरेनर प्लेयर है। ECL 2022 में पिछले सीजन भी ये खेले थे, सात मैचेस में चौरासी रन है, हाई स्कोर फोर्टी वन का है, बहुत ही शानदार बल्लेबाजी करते हैं। बट पिछले सीजन उतना कुछ खास नहीं कर पाए थे, बट खिलाड़ी टॉप क्लास वाला है, बिल्कुल आपके टीम में होने चाहिए। चार इनिंग्स में छः ओवर की गेंदबाजी करके तीन विकेट लिए हैं। रिसेंट टाइम में टी ट्वेंटी खेल के आ रहे हैं। अब रिसेंट टाइम में जब आप देखेंगे तो इनका फॉर्म लगभग ठीक ठाक रहा है। छियालीस गेंदों में हंड्रेड मार के आ रहे हैं, एक मैच में बयालीस बनाए थे, एक मैच में सोलह रन प्लस चार ओवर की गेंदबाजी विकेट लेस। तो बॉलिंग थोड़ी सी कम करते हैं, बट बल्लेबाजी ये पूरे पूरे आपको नंबर तीन से चार पे देंगे। ओवरऑल 2022 में डोमेस्टिक लेवल पे तेईस मैचेस खेले हैं, पाँच सौ छप्पन रन, हाई स्कोर वन हंड्रेड का है, दो हाफ सेंचुरी है और एक हाफ सेंचुरी, दो, दो हाफ सेंचुरी और एक सेंचुरी भी इनके नाम है। 110 ओवर की गेंदबाजी किए थे, 21 विकेट लिए हैं। तो इनमें जो ओवरऑल जो है ना, यहाँ पे इन्होंने ओडीडी वगैरह भी खेल रखे हैं, इस कारण से आपको ज़्यादा दिखेगा, बट खिलाड़ी शानदार है क्योंकि पिछले सीजन ECL खेल रहे थे तो वहाँ पे इन्होंने एक मैच में 14 बॉल में इकतालीस रन मार दिए, तो अब तो आप समझ सकते हैं। अब आपको एक प्लेयर मिलेगा जेमी बार्टन, जो कि आपको ऑलराउंडर सेक्शन में मिलेगा, सबसे नीचे दस परसेंट से भी कम का सिलेक्शन। खिलाड़ी बहुत ही शानदार है। इनका जो पिछला जो सीजन गया था, इनका आप कह लीजिए कि लक बहुत ही ख़राब था। इन्होंने इतनी शानदार गेंदबाजी की थी पिछले सीजन, सात मैचेस में तेरह ओवर की गेंदबाजी, इकोनॉमी देखिएगा मात्र तीन पॉइंट नाइन टू, लगभग चार की इकोनॉमी, बट इनको जो है विकेट एक भी नहीं मिला था। शानदार गेंदबाजी करते हैं। अब देखेंगे दो ओवर में ग्यारह रन ही दिए, यहाँ पे एक ओवर में तीन रन, यहाँ पे दो ओवर में दस रन, यहाँ पे भी दो ओवर में दस रन। बल्लेबाजी ये आपको डायरेक्टली ओपन आते हुए दिख सकते हैं, अगर ओपन नहीं आते हैं तो नंबर चार या पाँच पे फिनिशिंग पे दिख जाएंगे। बल्लेबाजी से इन्होंने बहुत ही शानदार किया था। सात मैचेस में इन्होंने 132 रन, हाई स्कोर 54 का, एवरेज चौवालीस का, एक हाफ सेंचुरी, सात इनिंग्स में लगभग पूरे ओवर करके दो मेडन भी डाले थे, अब विकेट ले गए थे। तो खिलाड़ी बहुत ही शानदार है। आपके टीम के जीएल के तो बिल्कुल सीबीसी होने चाहिए, बाकी आप स्मॉल लीग में भी इनको सीबीसी ट्राई कर सकते हैं। रिसेंट टाइम में ये ओडीडी खेल के आ रहे हैं, जहाँ पे आप इनके रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं। यहाँ पे एक ये जो पहला मैच है ये टी ट्वेंटी का है, इकतालीस मारे थे, यहाँ पे चार ओवर की गेंदबाजी करके एक विकेट लेके गए थे। ओडीडी के अंदर चार रन उन्नीस गेंदों में प्लस तीन विकेट, यहाँ पे उनचास संतावन गेंदों में यहाँ पचपन रन प्लस दो ओवर की गेंदबाजी किए थे। ओवरऑल 2022 के अंदर, सॉरी रिसेंट टाइम में इन्होंने 2022 में ही पंद्रह मैचेस में 405 रन, हाई स्कोर अस्सी का, एवरेज अट्ठाईस का, दो हाफ सेंचुरी और 104 ओवर की गेंदबाजी के उन्नीस महीने डाल के इकतीस विकेट लिए हैं। तो ये प्लेयर्स आपके लिए जीएल की पिक रहेगी। जेमी बार्टन आप बिल्कुल आपके टीम में होने चाहिए।
अब आएंगे डीमो काश्मीरो निकोलोव, जो कि राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग करते हैं। ई सी एस 2021 में ये खेले थे, वहाँ के चार आप मैचेस देख सकते हैं। नंबर तीन या ओपन आ जाते हैं, बट यहाँ पे जो है नंबर तीन चार पे ही आते हुए दिख जाएंगे। डेथ में बॉलिंग कर लेते हैं, ये इनका एडवांटेज है। नौ मैचेस में अंठानवे रन बनाए हैं, हाई स्कोर छब्बीस का है, एवरेज चौदह का है। नौ इनिंग्स में चौदह पॉइंट चार ओवर की गेंदबाजी करके चार विकेट लिए हैं। प्लेयर शानदार है, बिल्कुल आपके टीम में होने चाहिए। रिसेंट टाइम में टी T10 खेल के आ रहे हैं डोमेस्टिक लेवल पे, यहाँ पे इन्होंने पाँच छः नंबर पे बल्लेबाजी की है। इस कारण से ये जो मुझे लग रहा है कि यहाँ पे ये नंबर पाँच छः पे ही बल्लेबाजी करेंगे, प्लस दो ओवर की गेंदबाजी देंगे। प्लेयर ठीक है, बिल्कुल आप टीम में ट्राई कर लेंगे। अब आएंगे इनके विकेट कीपर बल्लेबाज एड्रियन लेजली डनवर, जो कि ई सी एस दो हज़ार बाईस में खेले हैं। बहुत ही ख़राब फॉर्म से गुजर रहे थे, एक मैच में ही ओपन आके बत्तीस रन बनाए थे। बट आप ये चीज़ देख लीजिएगा कि यहाँ पे जो है ओपनिंग के चांस मुझे नहीं लग रहा है कि ये ओपन आएंगे। इनका बैटिंग ऑर्डर जो है नंबर पाँच छः पे ही रहेगा। आप इनको लेना चाहते हैं ले सकते हैं, सामने वाले विकेट कीपर देखेंगे उस हिसाब से हम इनको लेंगे। ओवरऑल यूरोपियन T10 के अंदर सोलह मैचेस में एक सौ सत्तावन रन है, हाई स्कोर थर्टी टू का है, एवरेज सत्रह का है। आप इनको इग्नोर करके भी जा सकते हैं। अब आएंगे एक प्लेयर रोहित धीमन, जो कि अब देखेंगे तो डोमेस्टिक जो ई सी एस वगैरह होते हैं वहाँ पे इन्होंने ठीक ठाक खेला है, बट ई सी एल में थोड़ा नीचे बल्लेबाजी करते हैं। नंबर पाँच छः पे या सात पे आपको आते हुए दिख जाएंगे, बट दो ओवर की गेंदबाजी ये आपको कंफर्म देंगे। आप ई सी एल के अंदर देखेंगे एक मैच में इन्होंने चार विकेट भी ले चुका है। सात मैचेस खेले थे जहां पे इन्होंने सात विकेट लिए थे, बल्लेबाजी से उतना कुछ खास कर नहीं पाए थे। बट ओवरऑल यूरोपियन T10 में देखेंगे तेईस मैचेस में एक सौ चालीस रन है, हाई स्कोर थर्टी फाइव का है और तेईस इनिंग्स में पैंतालीस पॉइंट दो ओवर की गेंदबाजी करके अठारह विकेट लिए हैं। ये ओवरऑल T10 के अंदर का जो E C S, E C A, E C C या ई सी एल वगैरह है, ये टोटल इनके जो है T10 के रिकॉर्ड है। बाकी पिछले सीजन के ई सी एल के आप यहाँ पे देख सकते हैं। रिसेंट टाइम में जो T10 खेले हैं यहाँ पे इनका फॉर्म बहुत ही अच्छा रहा है। यहाँ पे आप देखेंगे इन्होंने तेईस बनाए हैं चौदह गेंदों में, नंबर तीन पे यहाँ पे बल्लेबाजी कर रहे थे। तो यहाँ पे नंबर तीन पे तो नहीं आएंगे, बट पाँच से सात नंबर पे आ सकते हैं। बल्लेबाजी से भी इन्होंने अच्छा किया है, गेंदबाजी लगभग लगभग एवरेज से ही किया है, बट बल्लेबाजी से इनका फॉर्म जो है शानदार रहा है। तो रोहित धीमन बिल्कुल आप टीम में ट्राई कर लेंगे, आपके लिए एक अच्छी पिक रहने वाली है। Suraj Negi left arm orthodox है। आप देखेंगे ई सी एल में जब खेले थे तो छः मैचेस में इनसे सिर्फ बल्लेबाजी करवाया गया था, सत्रह रन बनाए थे, हाई स्कोर दस करा था। Overall T ten European T ten की बात कर ले तो बाईस मैचेस खेले हैं, अड़तालीस रन इनके नाम है, हाई स्कोर सोलह का है, एवरेज बारह है। कुछ भी उतना कुछ खास मुझे नहीं लगे ये प्लेयर, मैं इनको इग्नोर ही करके चलने वाला हूँ। रिसेंट टाइम में जो T10 खेले हैं यहाँ पे भी इन्होंने देखेंगे तीन मैचेस में मात्र एक ओवर में ए, एक ओवर की गेंदबाजी किए थे, एक विकेट लिए थे, बाकी यहाँ पे गेंदबाजी नहीं कर रहे थे। रिसेंट टाइम में एक ओवर की गेंदबाजी किए हैं।
अब आएंगे एक प्लेयर गगनदीप सिंह, जो कि डोमेस्टिक लेवल पे जो European cricket नेटवर्क होते हैं वहाँ पे इन्होंने अच्छा किया, बट ECL के अंदर इनका प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा है। सात मैचेस में चार ही मैच में इनको बॉलिंग करवाई गई है, लगभग आठ ओवर की गेंदबाजी करके दो विकेट निकाले हैं। अब ये बॉलर पूरे ओवर डाल नहीं रहे हैं, इस कारण से मैं इनको आपको प्रेफर नहीं कर रहा हूँ। तैंतीस मैच में ओवरऑल एक सौ नब्बे रन है, हाई स्कोर पचहत्तर का है। तो देखिए डोमेस्टिक लेवल पे इन्होंने अच्छा किया है, जो ई सी एस वगैरह वाली सीरीज जो होती है यहाँ पे इन्होंने अच्छा किया है, बट ई सी एल में इतने मौके नहीं मिले हैं। और रिसेंट टाइम में भी आप देखेंगे तो T10 में यहाँ पे भी इन्होंने कुछ खास और नहीं किया है, बल्लेबाजी से भी गेंदबाजी से भी। तो इनके जो स्टेट्स हैं इसी, इसी, ई सी एस में अच्छे हैं, जो कि ई सी एस जो होती है वो यूरोपियन क्रिकेट सीरीज होती है, यहाँ पे इनके स्टेट्स अच्छा है, बल्लेबाजी से भी गेंदबाजी से भी। तो आप ट्राई करना चाहते हैं एज ए डिफरेंशियल तो बिल्कुल आप ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पे अब इनके विकेट कीपर मिलेंगे शफकत खान, जो कि एक राइट हैंड बैट्समैन बल्लेबाज है। छः मैचेस में आठ रन बनाए थे ई सी एल 2022 में दो पिछले सीजन। ओवरऑल यूरोपियन T10 में 25 मैच में उनचालीस रन, हाई स्कोर तेरह का। आप इनको भी इग्नोर करके चलेंगे, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, रिसेंट टाइम में भी उतना कुछ खास किए नहीं हैं। बाकी अर्जुन धीवन हाई सिलेक्टेड जा रहे हैं, मुझे जहाँ तक रिकॉर्ड मिले हैं इनके रिसेंट टाइम में T10 जो खेले हैं, यहाँ पे इन्होंने तीन मैचेस खेले थे, जहाँ पे एक ओवर की गेंदबाजी यहाँ पे एक विकेट, एक ओवर की गेंदबाजी पंद्रह रन विकेट लेस। तो ये इससे पता चलता है कि ये बॉलर है, हाई सिलेक्टेड जा रहे हैं, बैटिंग सेक्शन में है। ओवरऑल तेरह मैचेस में छः रन बनाए थे और ग्यारह पॉइंट यानी कि लगभग बारह ओवर की गेंदबाजी करके चार विकेट लिए थे। आप ट्राई करना चाहते हैं एज ए बॉलर, आपको मिलेंगे बॉलिंग और बैटिंग सेक्शन में आप ट्राई कर सकते हैं। मुझे उतने कुछ खास रिकॉर्ड इनके लगे नहीं। प्रशांत वर्मा के रिकॉर्ड देखेंगे तो रिसेंट टाइम में जो है इन्होंने बॉलिंग की है। ओवरऑल देखेंगे तो तेरह मैचेस में चार रन है, सत्रह ओवर की गेंदबाजी करके आठ विकेट लिए है। एवरेज सा ही रिकॉर्ड है, ट्राई करना चाहते हैं बिल्कुल कर सकते हैं। बाकी लावेश शर्मा, ये सारे जो रिकॉर्ड है ये डोमेस्टिक लेवल के रिकॉर्ड है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। बाकी लावेश शर्मा की बात कर ले तो यहाँ पे यूरोपियन T10 में इन्होंने तीन मैचेस खेले थे, एक ओवर की गेंदबाजी किए थे जिनमें चार रन दिए थे। बाकी यूरोपियन नेटवर्क में नहीं खेले हैं। रिसेंट टाइम में तीन मैचेस खेले हैं जहाँ पे कुछ करने का मौका नहीं मिला। एज का कंसर्न रहेगा, थोड़ा एज इनका ज़्यादा है, इस कारण से मैं इन लोगों को अभी नहीं प्रेफर कर रहा हूँ। अब देखिए इनके अगेंस्ट जो खेलेगी american university of malta की टीम, तो माल्टा की ये टीम है। बेसिल जॉर्ज के बारे में ज़्यादा बात करने की ज़रूरत शायद मुझे नहीं है, क्योंकि अभी फ़िलहाल इनकी जो है 2023 में अभी फ़िलहाल एक सप्ताह या पंद्रह दिन ही हुआ होगा कि इन लोगों का अभी सीरीज जो है एंड हुआ है। देखेंगे ये ओपन कर रहे हैं, प्लस दो ओवर की गेंदबाजी दे रहे हैं। एक सीबीसी के बेस्ट ऑप्शन है, आपके टीम के रहने चाहिए। रिसेंट फॉर्म भी आप देखेंगे सत्तर इकतीस का रहा है। खिलाड़ी तो शानदार है, बिल्कुल आप टीम में ट्राई करेंगे। डेथ में बॉलिंग करते हैं आठवां दसवां तो इंपॉर्टेंट रहने वाला है। लेफ्ट हैंड बल्लेबाजी, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग।
ओवरऑल यूरोपियन T10 के अंदर सड़सठ मैचेस में चौदह सौ सतहत्तर रन है, नौ हाफ सेंचुरी है, अड़तालीस विकेट है। तो और क्या चाहिए एक प्लेयर्स को सीबीसी करने के लिए, ये सारे ये जो है इनके पास सब कुछ है। बाकी रॉकी दैनिश की बात कर ले तो ये भी अभी फ़िलहाल रिसेंट टाइम में ही खेल के आ रहे हैं, बहुत ही शानदार फॉर्म से आ रहे हैं। इनका जो सिलेक्शन पहले नहीं था, मैं आपको बता दूं इनका सिलेक्शन पहले नहीं था, अभी दो तीन दिन पहले ही इनका सिलेक्शन हुआ है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो इनके फॉर्म वाइज को लेके ही इनका सिलेक्शन हुआ है। पहले इनके जगह पे महबूब अली का सिलेक्शन था, जो कि अभी फ़िलहाल स्क्वाड से बाहर है। अभी इनके रिप्लेस में रॉकी दैनिश को बुलाया गया है। ओवरऑल देखेंगे अड़तीस मैचेस में आठ सौ छिहत्तर रन है, हाईएस्ट स्कोर एट्टी फोर का है, एवरेज छब्बीस का है, विकेट कीपिंग करते हुए दिख जाएंगे, ओपन या तो वन डाउन आते हुए दिख सकते हैं। खिलाड़ी शानदार है, बिल्कुल आपके टीम में होने चाहिए। दर्शित पटिनकर का जो है फॉर्म अच्छे नहीं है, बट खिलाड़ी बहुत ही शानदार है। हो सकता है कि यहाँ पे अच्छा कर जाए, क्योंकि ये एक्सपीरियंस रखते हैं नेशनल लेवल के। ओवरऑल यूरोपियन T10 में इकसठ मैचेस में नौ सौ पचास रन है, हाईएस्ट स्कोर सत्तर का है, तीन हाफ सेंचुरी है। बट रिसेंट फॉर्म को देखते हुए आप इग्नोर भी करके जा सकते हैं। यहाँ पे अब मिलेंगे एक गेम चेंजर पिक जो है मलिक, जो कि आपको बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों से आपको पॉइंट दे सकते हैं। रिसेंट जो इसी दो हज़ार बाईस में ये खेले हैं, यहाँ पे देख सकते हैं आपको गेंदबाजी भी दे रहे थे, बल्लेबाजी भी दे रहे थे। एक आधी ओवर कट जाता है मैच में। बाकी ओवरऑल यूरोपियन T10 के अंदर छत्तीस मैचेस में चार सौ अठारह रन है, हाई स्कोर सिक्सटी का है, एवरेज बीस का है, एक हाफ सेंचुरी है, इकतीस इनिंग्स में उनचास पॉइंट तीन ओवर की गेंदबाजी करके तेईस विकेट भी लिए हैं। तो बिल्कुल आपके टीम में ट्राई करने वाले पिक है, बिल्कुल आप ट्राई कर सकते हैं। अब इनके बाद आएंगे जितेश पटेल, जो कि आपको मिलेंगे बॉलिंग सेक्शन में। दो हज़ार बाईस के अंदर ई सी एस के अंदर जो है इन्होंने डेथ में बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं। हर एक मैच में देखेंगे दसवां नौवां ओवर डाले हैं और एक ओवर जो है पावर प्ले के अंदर या पावर प्ले के बाद बाद डाल लेते हैं। बल्लेबाजी भी देखेंगे कभी कभी ओपन आ जाते हैं, बट यहाँ पे ओपन आने के चांस कम है, आपको नंबर पाँच छः पे दिख जाएंगे। बल्लेबाजी भी ठीक ठाक कर लेते हैं। ओवरऑल यूरोपियन T10 के अंदर चौंतीस मैचेस में एक सौ इकतालीस रन है, स्कोर थर्टी फोर का है, बारह का एवरेज, इकतीस इनिंग में छप्पन ओवर की गेंदबाजी करके एक मेडन डाल के तीस विकेट लिए हैं, तो खिलाड़ी ठीक है। बाकी वरुण प्रशांत, देखिए नाम बड़ा काम छोटा वाला बात है इनका। खिलाड़ी जो है अपने देश के लिए भी खेलता है और रिसेंट फॉर्म बहुत ही ख़राब है, आपको गेंदबाजी भी थोड़ी बहुत देगा। आपको बता दें कि ये प्लेयर जो है ईसीएल के अंदर ही इनका जो हाईएस्ट स्कोर जो आपको दिख रहा है 98 का, ये पिछले सीजन ही इन्होंने किया था 98। अभी रिसेंट फॉर्म देखेंगे यहाँ पे तो बहुत ही ख़राब है, बट पिछले सीजन जो इनका एक बड़ा नॉक आया था वो वरुण प्रशांत का 98 का, वो ईसीएल के अंदर ही आया था, जो इनका हाईएस्ट स्कोर भी है। तो इन्होंने ईसीएल में अपना बेस्ट दिया है, बट ज़्यादातर मैच में फ्लॉप भी हुए हैं। एक आधी मैच में चलते हैं, जिस मैच में चलते हैं बहुत चल जाते हैं, बॉलिंग नहीं करते हैं ईसीएल के अंदर, बहुत ही कम किए हैं। रिसेंट टाइम में भी बॉलिंग कम किए हैं। आप यहाँ पे देखेंगे ईसीएल के अंदर सात मैचेस में एक सौ छत्तीस रन है, हाईएस्ट स्कोर 98 का है, एवरेज बाईस का, एक हाफ सेंचुरी।
दो ओवर की गेंदबाजी करके दो मैचेस में इकॉनमी बहुत ही ख़राब, लगभग दो ओवर की गेंदबाजी किए थे, सैंतालीस रन लुटाए थे। तो आप इनसे गेंदबाजी की एक्सपेक्टेशन नहीं रखिएगा, बाकी ये आपको बल्लेबाजी से दे सकते हैं, बट रिसेंट फॉर्म बहुत ही ख़राब है। आप रिसेंट फॉर्म यहाँ पे देखेंगे तो गेंदबाजी हो या बल्लेबाजी दोनों ही ख़राब है। ओवरऑल की बात कर ले तो 45 मैचेस में आठ सौ सड़सठ रन है, हाईएस्ट स्कोर 98 का है, एवरेज 27 का, छः हाफ सेंचुरी है। उनतीस इनिंग्स में यानी उनतीस मैच में 48 ओवर की गेंदबाजी करके 23 विकेट निकाले हैं। तो वरुण प्रशांत है तो बड़े ना, बट अभी फॉर्म में नहीं है और ये चलते भी बहुत कम है। जिस मैच में चलेंगे अच्छा चलेंगे, नहीं तो ये आपको फ्लॉप ही ज़्यादातर देखने को मिलते हैं। जसपाल सिंह इस ईयर 2021 में खेले, आठ मैचेस में पचहत्तर रन है, हाई स्कोर थर्टी थ्री का है। एक मैच में एक ओवर की गेंदबाजी किए थे, एक विकेट लिए थे, मुझे उतने कुछ खास लगे नहीं। नंबर पाँच से छः पे आके बल्लेबाजी दे सकते हैं, मैं अभी इग्नोर कर रहा हूँ। एक प्लेयर जो आपके लिए गेम चेंजर हो सकता है, बट पूरे ओवर मिलने चाहिए। बात यह है कि पूरे ओवर मिलने चाहिए, लेग स्पिन बॉलिंग करते हैं। ओवरऑल देखेंगे बीस मैचेस में बारह ही विकेट मिले हैं, अब बारह ही मैच में इनको बॉलिंग भी मिला है। तो ऑन एवरेज बारह मैच के हिसाब से बारह विकेट लिए, तो ये तो अच्छा है, बट बीस मैचेस खेले हैं, ये बुरी बात है। तो अगर पूरे ओवर मिलेंगे तब आप इनको ट्राई करेंगे। इनका एडवांटेज क्या रहेगा, ये नंबर छः सात पे आके आपको थोड़ी सी बल्लेबाजी भी दे देंगे। अमनदीप रल्हान की बात कर ले तो मुझे उतने कुछ खास रिकॉर्ड नहीं लगे। अभी फ़िलहाल जो सीरीज़ चले थे उनमें दो मैचेस खेले थे, जहाँ पे नंबर छः पे बल्लेबाजी किए थे, एक एक रन बनाए थे। 2021 में लास्ट के तीन मैचेस देखेंगे तो यहाँ पे एक मैच में एक ओवर की गेंदबाजी करके एक विकेट लेके गए थे। ओवरऑल यूरोपियन टी टेन के अंदर सत्ताईस मैचेस में बिरानवे रन है, हाई स्कोर पंद्रह का है। नौ मैचेस में बॉलिंग करके छः विकेट निकाले, उतना कुछ खास रिकॉर्ड मुझे लगे नहीं। बाकी सिंडो जैन की बात कर ले तो सिंडो जैन पंद्रह मैचेस में सत्रह रन बनाए हैं, दो विकेट लिए हैं, मुझे उतने कुछ खास रिकॉर्ड इनके भी नहीं लगे। इस ईयर 2023 में जब खेले थे, जो अभी फ़िलहाल सीरीज जो हुई है, यहाँ पे भी इन्होंने कुछ खास नहीं किया था। गौरव जोशी की बात कर ले, इस ईयर 2022 में सात मैचेस में तेरह रन बनाए हैं, दो विकेट लिए हैं, बट उतने मुझे खास इनके भी रिकॉर्ड नहीं लगे, आप इनको भी इग्नोर करके जा सकते हैं। मितुल कुमार पटेल लेफ्ट हैंड बल्लेबाज है, लेफ्ट आर्म मीडियम बॉलिंग कर लेते हैं पर बॉलिंग नहीं करते हैं। डेथ बॉल जो है एक पार्ट टाइम कभी डाल ले वो अलग बात है। रिसेंट टाइम में बॉलिंग नहीं किए हैं 2022 के अंदर। ओवरऑल यूरोपियन टी टेन के अंदर पच्चीस मैचेस में अंठावन रन है और एक विकेट लिए थे। 2020 में बॉलिंग किए थे, दो मैचेस में तीन ओवर की गेंदबाजी किए थे। रिसेंट टाइम में जो है इन्होंने गेंदबाजी नहीं की है, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, इग्नोर कीजिएगा इनको भी। मोहित पंचाल की बात कर ले तो ये भी देखेंगे 2022 के अंदर कुछ उतना कुछ खास किए नहीं है। नंबर आठ नौ पे बल्लेबाजी करते हैं सिर्फ। बारह टी टेन मैचेस में ओवरऑल चार विकेट सॉरी चार रन बनाए हैं, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। तारक शाह आपके लिए गेम चेंजर पिक रहेंगे विकेट कीपिंग सेक्शन में, जो अगर दो ओवर पूरे कर लेते हैं तो। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करते हैं, बट इनका जो प्रॉब्लम क्या है, ओवर करते हैं। सैंतीस मैचेस में मात्र इक्कीस मैचेस में इनको बॉलिंग मिला है, जिनमें कि सत्ताईस ओवर की गेंदबाजी करके इक्कीस विकेट लिए हैं। तो देखिए जिस बंदे को इक्कीस मैच में बॉलिंग करवा के इक्कीस विकेट मिल चुका है, अगर इनको पूरा ओवर मिलता है तो एक से दो विकेट ये आपके लिए लेके जा सकते हैं। है कहाँ पे? विकेट कीपिंग सेक्शन में, जो कि एक बॉलर है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करेंगे, आपके लिए गेम चेंजर डिफरेंशियल पिक रहेंगे। आप ट्राई करना चाहते हैं तो बिल्कुल इनको कर सकते हैं। अब प्रॉब्लम यह है कि इनको बॉलिंग मिलेगी भी या नहीं, अब ये देखना रहेगा। बाकी जो है वो देखना पड़ेगा कि मेन बॉलर कितने खेल रहे हैं। अगर मेन बॉलर अगर इनको लेके पाँच बॉलर है तभी ये बॉलिंग करेंगे, अन्यथा ये बॉलिंग नहीं कर सकते हैं। अब एक प्लेयर मिलेगा चंद्रकांत देसाई, जो कि 2022 में एक टी ट्वेंटी मैचेस खेले थे, जहाँ पे नंबर सात पे आके उन्नीस रन बनाए थे, एक विकेट भी लिए थे, इसी टीम्स के लिए खेले थे जो कि टी ट्वेंटी था। बाकी इनके एक ही मैच के मुझे स्टेट्स मिले हैं, बाकी और मुझे इनके कोई स्टेट्स नहीं मिले। तो हो सकता है ये भी आपको एक आधी ओवर गेंदबाजी कर दे और नंबर छः सात पे आके बल्लेबाजी दे दे, तो आप इनको ट्राई करना चाहते हैं तो सिर्फ जीएल में ही ट्राई करेंगे। अब हम चलते हैं अपनी डेमो टीम में, बाकी डिस्कस हम वहीं पे करने वाले हैं। अभी के लिए मैंने बैटिंग सेक्शन, विकेट कीपिंग सेक्शन से मैंने डी पटनागर को लिया हूँ। ए डनवर जो है, ए डी पटनागर जो है आपको ओपन या तो वन डाउन, इससे ज़्यादा आई थिंक कि नीचे नहीं जाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा नंबर चार पे जाएंगे। ए डनवर जो है नंबर पाँच छः पे बल्लेबाजी करते हैं, मैं इनको ले नहीं। एस खान बहुत ही नीचे नंबर सात आठ नौ पे लगभग बल्लेबाजी करते हैं। बाकी प्लेइंग इलेवन में पता चल ही जाएगा कि कौन से प्लेयर ओपन आने वाले हैं। मोहित पंचाल जो सिर्फ बल्लेबाजी करते हैं, बहुत ही नीचे नंबर सात आठ पे ध्यान नहीं देना। जो आपके लिए एक रेफरेंशियल पिक रहने वाला है वो रहने वाला है तारक शाह। अगर ये मेन बॉलिंग में शामिल रहते हैं तो दो ओवर की गेंदबाजी देंगे। सैंतीस मैच आई थिंक कि खेले हैं, जिसमें कि इक्कीस मैच में बॉलिंग करके इक्कीस विकेट लिया है। ये प्रॉपर बॉलर है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। ये आपको गेंदबाजी से पॉइंट दे सकते हैं। जीएल में ही ट्राई करना है। मैं क्या कर रहा हूँ, मैं डी पटनागर के साथ जा रहा हूँ। यहाँ पे अब आ जाते हैं वरुण प्रशांत, नाम बड़ा काम छोटा। ये धीमन का देखिए, ये भी प्रॉपर बॉलर है, बट ज़्यादा मैचेस में बॉलिंग नहीं की है, डोमेस्टिक लेवल पे ही खेले हैं। लोग इनको ले रहे हैं, मैं इनको नहीं लेने वाला हूँ। वरुण प्रशांत देखिए, आप इनको जीएल में अगर छोड़ना चाहते हैं तो बिल्कुल छोड़ सकते हैं। ये थोड़ी सी गेंदबाजी दे सकते हैं, बट मुझे नहीं लगता कि ईसीएल के अंदर ये यहाँ पे गेंदबाजी करेंगे। पिछले सीजन दो मैचेस में दो ओवर की गेंदबाजी किए थे, जहाँ पे इन्होंने सैंतालीस रन दिए थे, लगभग तेईस की इकोनॉमी रही थी, बहुत ख़राब इकोनॉमी रही थी। आप इनको जो है इग्नोर भी करके जा सकते हैं, बट बड़ा खिलाड़ी है, सिलेक्शन ज़्यादा है, अगर छोड़ते हैं तो थोड़ा सा डर है, बल्लेबाजी पीछे नंबर चार पे बल्लेबाजी कर लेते हैं, जब चलते हैं तो अच्छा कर लेते हैं। ईसीएल के अंदर 98 का जो हाईएस्ट स्कोर इनका है वो ईसीएल के अंदर है, इस कारण से मैं इनको ले रहा हूँ। क्रिस वेबस्टर जो कि आपको वन डाउन या टू डाउन दिख जाएंगे, ज़रूरत पड़ने पर थोड़ी बहुत गेंदबाजी कर लेते हैं, बट मुझे उतना एक्सपेक्टेशन नहीं है गेंदबाजी से, बल्लेबाजी से ही जो करेंगे। रॉकी दैनिस की बात कर ले तो रॉकी दैनिस अभी रिसेंट फॉर्म बहुत ही तगड़ा है, एक विकेट कीपर बल्लेबाज है, आपको ओपन या वन डाउन आते हुए दिख सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए गगनदीप सिंह है जो कि बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं, नंबर सात आठ पे आपको बल्लेबाजी दे देंगे, आप ट्राई करना चाहते हैं कर सकते हैं। एम पटेल का कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, इग्नोर कीजिएगा। एस नगी का भी कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, इग्नोर करके जाइएगा। ए रलहान, इनका भी कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। जो एक प्लेयर गेम चेंजर साबित हो सकता है, eighty eight zero point eighty eight percent selection है, अगर बॉलिंग कर जाते हैं तो एक आधी विकेट लेते हैं तो आपके लिए डिफरेंशियल पिक रहने वाली है। एक उल्टा को आप ट्राई करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं। बट मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, बैटिंग पिच है, मैं बैटिंग लेके जा रहा हूँ। Varun Prashanth, C B Webster, Rocky Dennis. Bowling allrounder section से बेसिल जॉर्ज, इनके बारे में मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा बात करने की ज़रूरत है। डेमो करण से और निकोलव जो कि आपको वन डाउन या टू डाउन दिख जाएंगे, प्लस आपको दो ओवर की गेंदबाजी देंगे। सी लाकोब एक दो ओवर की गेंदबाजी देंगे, ओपन आ सकते हैं या वन डाउन आएंगे, इससे ज़्यादा नीचे I think कि नहीं जाने चाहिए। जय मलिक मिडिल ऑर्डर में आपको बल्लेबाजी देंगे, प्लस एक से दो ओवर की गेंदबाजी, I think कि दो ओवर ही करने चाहिए। अच्छे बॉलर हैं, बल्लेबाजी भी देंगे, इस कारण से मैं इनको ले रहा हूँ। देखिए जसपाल सिंह उतने मुझे खास इसके स्टेट्स लगे नहीं, एक आधे ओवर बॉल डाल लेते हैं और लोअर ऑर्डर में आकर बल्लेबाजी कर लेते हैं। मैं इनको लूँगा नहीं। जो मेरे लिए फर्स्ट पिक अगर हमसे अगर पूछे तो बेसिल जॉर्ज के बाद मेरे जो सेकंड पिक है ना वो जेमी बार्टन ही है। मैं इनको टीम में बिल्कुल रखूँगा। चार परसेंट सिलेक्शन है, खिलाड़ी बिल्कुल ही शानदार है, आपको बल्लेबाजी तो देंगे ही देंगे नंबर चार पे, या तो डायरेक्टली ओपन भी आ सकते हैं। दो ओवर की गेंदबाजी पूरे ईसीएल में सबसे कम इकोनॉमी के साथ जो बॉलिंग किए थे वो थे जेमी बैटन। विकेट एक भी नहीं मिला था, सात मैचेस में तेरह ओवर की गेंदबाजी करके विकेट नहीं मिला था, बट इकोनॉमी मात्र तीन की रही थी। तो आप समझ सकते हैं कि प्लेयर्स कितने शानदार हैं। तो पिछला सीज़न अनलकी गया था, एक भी विकेट नहीं मिला था, बट इस सीज़न I think कि अच्छा करे। अब बल्लेबाजी भी बहुत ही लाजवाब करते हैं, मैं तो इनको लूँगा। मैं यहाँ से जो है मलिक को भी ले लेके जाऊँगा। यहाँ से देखिए मैंने पी मिश्रा को ले लिया हूँ, ओपनिंग बल्लेबाजी पिछले सीज़न कर रहे थे, प्लस एक आधी ओवर डाल भी रहे थे। अब इस सीज़न बॉलिंग करेंगे या नहीं करेंगे और ओपनिंग आएंगे या नहीं आएंगे, बट खिलाड़ी जो है एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, अच्छा करना जानते हैं, बहुत मैचेस खेलते हैं। मैं प्रकाश मिश्रा को तो बिल्कुल लूँगा। यहाँ से देखिए अब एक पिक जो है जे पटेल, मैं इनको ले रहा हूँ क्योंकि ये डेथ में बॉलिंग कर रहे हैं। अब देखिए लोग रोहित धीमन के साथ जा रहे हैं, रोहित धीमन अच्छे खिलाड़ी भी है, पिछले सीजन ईसीएल के अंदर एक मैच में चार विकेट लेके गए थे। आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे जो है मलिक के जगह अगर आप रोहित धीमन को लेना चाहते हैं बिल्कुल ले सकते हैं। इनके अलावा देखिए लावेश शर्मा उतना कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है, एजेड प्लेयर है, बॉलिंग बिल्कुल ना के बराबर ही करते हैं। प्रशांत वर्मा भी पार्ट टाइमर लगभग लगे। सी देसाई देखिए एक मैच खेले हैं जहाँ पे इन्होंने नंबर सात पे आके बल्लेबाजी किए थे, कुछ रन बनाए थे और आप एक विकेट भी उस मैच में लिए थे। तो ये एक डिफरेंशियल पिक है जिनको अगर मैं किसी को कहूँ कि आप डिफरेंशियल में किसी को रखना चाहते हैं तो सी देसाई बॉलिंग सेक्शन से एक अच्छी पिक है। सिंधु जैन कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, गौरव जोशी कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। तो यहाँ पर ट्राई करने के लायक सी देसाई है, रोहित धीमन है। बट मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, मैं अभी के लिए जो है मलिक यहाँ से ले रहा हूँ और यहाँ से मैंने प्रकाश मिश्रा जीतेश पटेल को ले लिया हूँ। अभी के लिए जो है अपनी डेमो टीम कुछ इस प्रकार से बनी है। अब बात कर ले हम अपनी सीबीसी की, तो अपनी सी जो जाएगी इस मैच में बेसिल जॉर्ज के साथ जाएगी जो कि ओपन करेंगे, प्लस आपको दो ओवर की गेंदबाजी डेथ में गेंदबाजी भी कर लेते हैं। मैं इनको लेके जा रहा हूँ। इनके अलावा मेरी वीसी जो जाएगी जेम बार्टन के साथ जाएगी, जे बार्टन के साथ, क्योंकि ये ओपन या नंबर चार पे आपको बल्लेबाजी देंगे और दो ओवर की गेंदबाजी कंफर्म देंगे। मात्र चार परसेंट सिलेक्शन है, आप इनको जीएल में बिल्कुल सीबीसी कर लेंगे। अब इस मैच के हम जान लेते हैं जीएल की सीबीसी कौन कौन रहने वाले हैं। बेसिल जॉर्ज, डी क्रसमर लाकॉफ, सी लाकॉफ और यहाँ से जेमी बाटन। ये चार तो हो गई एक अच्छी वाली जीएल वाली। बाकी रिस्की में आप थोड़े से सीबीसी करना चाहते हैं किसी को तो यहाँ से आपके लिए प्रकाश मिश्रा रहने वाले हैं। यहाँ से आपके लिए रॉकी डेनिस जो अच्छे फॉर्म से आ रहे हैं, आप इनको भी एक आधी टीम में जीएल में वीसी सी ना तो सही वीसी ट्राई कर सकते हैं। इन दोनों को आप ट्राई कर लेंगे। वैसे सी बी वेस्टर अगर वन डाउन या फिर नंबर ओपन या तीन नंबर पे आते हैं तो ये भी एक सी बी सी का ऑप्शन है। बट जो बेस्ट सी बी सी का ऑप्शन है ये चार प्लेयर्स, आप इन चार लोगों चार प्लेयर्स में रोटेट करके चलेंगे। इनको सी कर दिए, इनको वी सी कर दिए, इनको सी कर दिए, इनको वी सी कर दिए, इनको वी सी कर दिए, कुछ इस प्रकार से आप टीम जो है क्रिएट कर सकते हैं। तो अभी के लिए जो है अपनी डेमो टीम में मैं आपको बता दिया कि बेसिल जॉर्ज कप्तान है, वॉइस कप्तान जी बैटन है। तो अभी के लिए जो अपनी टीम कुछ इस प्रकार से है। बाकी ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आएगी टेलीग्राम में। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और टॉप के कमेंट में मिल जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि मैं आपको इस वीडियो के थ्रू कुछ हेल्प कर पाया हूँ। और कुछ हेल्प भी हो तो सबसे पहले वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे और टेलीग्राम से जुड़ जाएंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.